सब्सक्राइब कीजिए पासी चैनल को साथी प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए पीरियेट्स में अगर आपको सामाने से कम ब्लीडिंग होती है तो उसके कौन-कौन से कारण हो सकते हैं साथ ही जानेंगे कि पीरियेट्स में कम ब्लीडिंग होने पर आप कौन सी मेडिसिन को यूज कर सकते हो तो वेलकम बैक गाइस टू पासी चैनल चैनल और बिना किसी डिले के आज की वीडियो शुरू करते हैं तो गाइस देखिए अगर आपको पीरियेट्स में कम ब्लीडिंग हो रही आपके पीरियेट्स खुलकर नहीं आ रहे हैं तो उसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं तो चलिए पहले तो कारणों को जानते हैं कि पीरियेट्स में कम ब्लीडिंग होने के कौन-कौन से कारण हो सकत होता है period मेंätte कम bleeding होने का दूसरा अगर आपका environment अभी चेंज हुआ है आपने city change की है या फिर आपने country ही चेंज की है तो भी कारण हो सकता है आपके period में بة leading होने का तीसरा अगर आपको मेनाय की है मतलब के अगर के periods अभी अभी शुरू हुए आने मतलब जिन girls की age 12 से 14 साल के around होती है तो उनके periods खुलकर नहीं आते हैं अगला है जो females menopause की age में होती है मतलब जिन females की age 45 साल के around होती है उनको भी periods में कम bleeding होती है चीक है अगला कारण है कि अगर आपकी जो diet है वो nutritional नहीं है जो जरूरी तत् अगर वो आपकी diet में नहीं है तो भी आपको समाने से कम bleeding हो सकती है अगला है अगर आपके pelvic reason में किसी परकार की cyst है मतलब कि अगर आपको ovarian cyst है PCOD की problem है या फिर PCOS की problem है या फिर आपके बच्चे दानी में fibroids हैं रसोलियां है तो भी आपको periods नहीं आते हैं साथ ही अगर आपको hormonal imbalance है अगर आपका thyroid gland properly function नहीं कर रहा तो भी आपको periods में समाने से कम bleeding देखने को मिल सकती है अगला है अगर आप हच से ज़्यादा exercise करते हो तो उससे आपका जो estrogen level है वो कम हो जाता है जिसके चलते आपको समाने से कम bleeding देखने को मिल सकती है अगला है कि अगर आपने कोई surgery करवाई है या फिर आप लंबे समय से किसी medicine पर हो या फिर आप लंबे समय से बिमार चल रहे हो तो भी आपको समाने से कम bleeding हो सकती है अगला है कि अगर आपको abortion हुआ है अगर आपका गरपात हुआ है तो भी आपको समाने से कम bleeding देखने को मिल सकती है अगला है कि अग जाइटी, टैंशन होती है, ये भी फ्लेक्शुेट करती है आपके period cycle को और जो period में होने वाली bleeding है, वो भी कम हो जाती है, ठीक है, तो guys ये कुछ कारण थे, जिसके चलते आपको समाने से कम bleeding देखने को मिल सकती है, अब चलते हैं आगे medicine की तरफ की किन medicine को use करकर, आप अपने periods में कम bleeding की परेशानी को दूर कर सकते हो, तो guys देखिए कोई ऐसी specific medicine नहीं है, जिससे आप bleeding को ज़्यादा कर सको, पहले तो आपको systematically तरीके से अपने periods के जो sinus symptoms हैं, जो परेशानिया हैं, जिन कारणों के कारण आपको bleeding कम हो रही है, आपने उन कारणों को दूर करना है, ठी HIV के कारण, मतलब कि anemia की condition के कारण, जो periods हैं, उन में कम bleeding देखने को मिलती है, तो उस समय आप कोई भी iron supplement ले सकते हो, यहाँ पर मैं आपको कुछ syrup के नाम बता देता हूँ, जैसे अगर आप non vegetarian हो, तो आप dextorans को use कर सकते हो, अगर आप vegetarian हो, तो आप Arbiton syrup को use कर सकते हो, ठी ठीक है, अगर आप syrup को use नहीं करना चाहते हैं, तो आप him up के capsule आते हैं, जैम्स आते हैं, आप उनको use कर सकते हो, ओके, अगर आपकी जो diet है, वो nutritional diet नहीं है, जरूरी तत्व आपको नहीं मिल रहे, तो भी आप supplement ले सकते हो, जिसमें vitamins अच्छी मातरा में हो, यहाँ पर आप जिंकोविट सिरप को ले सकते हो, या फिर जिंकोविट के capsules भी आते हैं, tablets आती हैं, A to Z capsules भी आते हैं, तो आप इनको use कर सकते हो, अगला की environment change के कारण अगर आपको कम bleeding हो रही है, तो आपने कुछ समय का wait करना है, कोई medicine की जहुरत नहीं होती, आप healthy lifestyle को अपनाएं, आप कम से कम 45 days, और ये problem भी अपने आप subside हो जाती है, ओके अगर आपका abortion हुआ है, तो भी guys आपने wait करना है, कम से कम 45 days का, और अगर आपको periods नहीं आते, तो आपको hormonal pills के द्वारा आपके periods आ जाएंगे, उसके लिए आपको अपने doctor से, अपने गाईनी doctor से मिलना है, या फिर आप में comment करके भी पूछ सकते हैं कि कौन सी medicine यूज करनी है, और अगला है कि देखिए, अगर आपको जो periods हैं, वो आपके pelvic reason में कोई cyst है, tumor है, या फिर fibroids हैं, तो उसके चलते तो आपको एक बार तो अपने ultrasound करवाना पड़ेगा, लेकिन इसके कुछ syno symptoms हैं, जैसे आपक करवालें, properly diagnose हो जाएं, जब आपको कारण पता लग जाएगा, तो ये problem भी अपने आप सबसाइड हो जाएगी, medicine के through, ठीक है, तो घबराने की योड़त नहीं है, आप एक बार ultrasound करवाएं, और अपने doctor से जरूर consult करें, कोई ना कोई solution तो निकली जाएगा, ओके, तो आज क की वीडियो में बस इतना ही, आशा करता हूँ, ये वीडियो आपके लिए काफी useful और benefit रखती होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ अगर आप हमाले चलन पर नए है, तो चलन को सब्सक्राइब करके, बैल आइकन को भी प्रेस कर देना, तो गाइस, मैं मिलता हूँ आपसे अगरे वीडियो में एक इंटरस्टिंग टोपी के साथ, तब तक कि लिए, stay healthy, stay